Adab Hyderabad.
नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पग तल में, पीयूष स्रोतसी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। नमस्कार, मैं अनुराधा पांडे आप सभी का स्वागत करती हूँ एक बार फिर आपके अपने चहीते कार्यक्रम में, जिसका नाम है Adab Hyderabad. जी हाँ दोस्तों, आज़ादी का महीना चल रहा है। 15 अगस्त हमें आज़ादी के अपने दिवस की याद दिलाता है और ये दिन हम सबके जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिवस के रूप में हम इसे जानते हैं और इसे मनाते हैं। तो आइए इसी क्रम में हम आज कुछ बात करेंगे हमारे विशेष अतिथि से, जो आज हमारे साथ स्टूडियो में पधारी हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ जानी मानी लेखिका, मशहूर ब्लॉगर और बहुत कुछ अपने दिल से कह जाने वाली लेखिका हैं ये। इनका नाम है आर्या झा। तो आ, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने इस कार्यक्रम में आर्या जी।
जी, बहुत धन्यवाद अनुराधा जी और आप सबों को नमस्कार मेरी ओर से। मैं आर्या झा, मैं एक अर्थशास्त्र की विद्यार्थी रही हूँ, लेकिन साहित्य से मेरा एक रुझान रहा है, तो इस वजह से लिखना पढ़ना बहुत अच्छा लगता है और आपसे भी जुड़ना बहुत अच्छा लग रहा है आज।
जी, आपने समय निकाला, यहाँ आई, बहुत अच्छा लग रहा है। अ, तो मैं सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूँगी कि बचपन में आपने क्या सोचा था कि आपको बड़े होकर क्या बनना है?
बचपन में मेरे पापा चाहते थे कि मैं आईएएस ऑफिसर बनूं और मैंने उस हिसाब से थोड़ी पढ़ाई भी की, फिर मंडल और ये वो थोड़ा बहुत उस समय जो डिस्टर्बेंस हुआ, उसके बाद कुछ ऐसा हो गया कि मेरा रुझान जो है वो साहित्य के प्रति ज़्यादा हो गया और मैं लिखने पे ध्यान देने लगी।
जी। अच्छा, तो जब आप कह रही हैं कि लिखने पर आप ध्यान देने लगी, तो कब आपको ऐसा लगा कि मेरे मन में कुछ ऐसी बात है, कुछ ऐसा बीज है जो अंकुरित हो रहा है और वो बाहर प्रस्फुटित होना चाहता है? कब आपको ये लगा और आपने लिखना आरंभ किया?
बहुत ही सुंदर सवाल है ये। <clears throat> मैंने शिवानी पढ़ना शुरू किया था एक्चुअली जब मैं ग्रेजुएशन कर चुकी थी तो मैंने शिवानी का उपन्यास चौदह फेरे पढ़े, तो मुझे लग रहा था कहीं-कहीं उनके जो भाव थे, शब्दों के जाल में ये कला होती है कि इंसान को हंसा सकता है, रुला सकता है और कई बार मतलब बहुत सारी चीज़ें चेंज कर सकता है इंसान के अंदर।
जी।
तो मुझे लगा कि ये शब्द सिर्फ शब्द नहीं है जो हम पढ़ते हैं, जो हम लिखते हैं, ये एक जादू है। तो उस जा, उस जादू ने मुझ पे ऐसा असर किया कि मुझे लगा कि नहीं, मुझे भी शब्द जाल में ही कुछ बुनना होगा।
जी, तो आपकी पहली लेखनी कुछ आपको अगर याद हो, पहला लेख जो आपने लिखा हो, लेख, कविता, अ, क्या लिखा था आपने सबसे पहले?
पहला लेख मैंने लिखा था सृजन। एक छोटी सी कहानी है सृजन, जिसमें कि जिसको लिखने की प्रेरणा सच कहूँ तो मुझे मेरे हॉस्टल की एक ऐसी सीनियर से मिली थी जिन्होंने सत्रह साल में शादी कर ली और हॉस्टल छोड़ के चली गई थी।
सृजन।
और जब मैंने उनका फेसबुक में जुड़ने के बाद उनका पता लगाया तो उन्होंने मेरा फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट किया। मैंने उनसे उनके पति के बारे में पूछा तो मुझे पता चला कि उन्होंने कहा कि नहीं, वो दुनिया में नहीं है।
अच्छा।
तो ये चीज़ ने मुझे इतना ज़्यादा अंदर तक चेंज कर दिया कि मात्र 18 वर्ष की उम्र में शादी और 40 की उम्र में विधवा, तो क्या था आखिर नियति?
हम्म हम्म।
क्योंकि उस वक्त मैं उन्हें बहुत जोर देती थी कि क्या दीदी जस्ट बालिग हुई शादी कर ली, ज़िंदगी देखा ही नहीं, और इतनी जल्दी इतना क्यों तुमको लाल साड़ी पहनने का लगा हुआ था।
हम्म हम्म हम्म। <laughs>
और वो लाल से सफ़ेद साड़ी का सफ़र और जिस तरह से उन्होंने जिम्मेदारियाँ, और सबसे बड़ी बात कि ये कोई बहुत छोटी घटना नहीं है, वैसे तो ये घटती रहती हैं, लेकिन उसके अलावा ये चीज़ लगा कि ये जो उनका था उसमें जिस तरह से उन्होंने, जिस ग्रेसफुली उन्होंने इस चीज़ को लिया, वो बाद में लेक्चरशिप करने लगी।
हाँ। हम्म।
और एक उनका लाइन वो ज़्यादा मुझे लिखने के लिए प्रेरित किया कि एक माँ अगर अपने बच्चों का सृजन कर सकती है तो स्वयं का क्यों नहीं। तो बस यही चीज़ और ये शब्द और ये सृजन नाम से मैं उनको ही क्रेडिट दूंगी, वो विभा दी हैं और उनकी वजह से मैंने ये पहली कहानी लिखी।
अच्छा, तो ये पहली कहानी या पहला जो भी हमारे जीवन में होता है वो काफ़ी ही यादगार होता है, इसीलिए मैंने आपसे पूछा।
यादगार, सही सही बात।
तो अ, ये लिखते हुए आप अर्थशास्त्र की विद्यार्थी रहीं और काफ़ी अच्छा उसमें कर रही थी, बीएचयू से आपने पढ़ाई की उसकी। तो उसके बाद अर्थशास्त्र चूँकि एक बिल्कुल अलग विधा हो जाती है और साहित्य बिल्कुल अलग विधा होती है। कहा जाता है कि जो लोग अर्थशास्त्र के बारे में सोचते हैं वो साहित्य को समझ नहीं सकते और जो साहित्य के लोग हैं वो अर्थशास्त्र को नहीं समझ सकते, लेकिन आपने इन दोनों को कैसे बदल दिया?
आ, इनको तो इसमें यही कहूँगी कि अर्थशास्त्र ही पढ़ती थी और मेरा बहुत ही पसंदीदा विषय था, तभी मैंने एमए किया था। मैंने कुछ दिनों तक टीचिंग भी की, आ, इंटर के स्टूडेंट्स को पढ़ाती थी, कृष्णा निकेतन करके है पटना में, आ, अच्छा है गर्ल्स कॉलेज, तो उसमें मैं पढ़ाती थी और मुझे बहुत ही मुझे इंटरेस्ट था, ऐसा कुछ नहीं था। पर जैसा मैंने बताया कि जब मैं विदेश गई अपने पति के साथ में, वो गल्फ़ में थे उस वक्त, और वहाँ मैंने देखा कि जो देशभक्ति का जो एक जज्बा आता था उसमें लगता था जैसे देश के बाहर हैं, ये बात बहुत ज़्यादा मुझे अंदर से बहुत हिला देती थी, मुझे बिल्कुल भी मन नहीं लगा।
हम्म।
उस समय ही मैंने फेसबुक पे या कहीं पे छोटी-छोटी कुछ कोटेशंस लिखने शुरू किए, तो तब मुझे मेरे दोस्तों ने उत्साहित किया कि नहीं तुम अच्छा लिखते हो तो तुमको इसको कंटिन्यू करना चाहिए। तो जैसा मैं बता रही थी कि मैं जॉब कर रही थी, जॉब छोड़ के मैं पति के पास गई थी और उसके बाद वहाँ जाके ऐसा जज् मतलब जज्बात का कुछ <laughs> ऐसा था, एक कुछ देश के प्रति, कुछ हिंदी साहित्य के प्रति, उसने मुझे पूरा, उसको मैं कह सकती हूँ मेरा टर्निंग पॉइंट था।
हम्म। जी। जी, जी। अच्छा, तो वहाँ से फिर आपने पूर्णतः अपना लिखने में संपूर्ण योगदान देना शुरू किया।
हाँ। जी।
तो परिवार का योगदान आपको किस तरह से मिलता है?
सभी बहुत खुश होते हैं। मेरी मम्मी तो मेरी सारी कहानियाँ पढ़ती हैं। पतिदेव इंजीनियर हैं तो भी उनको बैठा के मैं पढ़ाती ज़रूर हूँ, <laughs> सुनाती हूँ।
अच्छा। जी।
तो
तो परिवार आपको काफ़ी सपोर्ट करते हैं।
हाँ, सपोर्ट। मेरी एक बेटी है, वो भी एनकरेज करती है, जब भी कुछ लिखती हूँ, उसको पढ़ाती हूँ तो कहती है बहुत अच्छा है।
जी। किस-किस विधा में आप लिख रही हैं और आपकी कुछ किताबें भी आई हैं, तो उनके बारे में बताइए।
जी। अ, मैंने सबसे पहली किताब एक लिखी थी अपराधिनी। अपराधिनी में मैंने अपना स्वयं का सफ़र लिखा है, जो कि एक ई बुक है।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा एक साझा संकलन हमारी ऑनलाइन वुमनिया आई थी, जिसमें हम कुछ फ्रेंड्स मिल करके, जो हम लोग सब ब्लॉगिंग करते थे इकट्ठे, तो 32 औरतों ने मिल के वो किताब निकाली थी, जिसके लिए हमें इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में हमारा नाम दर्ज हुआ। तो वो एक बड़ी उपलब्धि मिली इतनी <laughs> इस उम्र में।
अच्छा, बहुत बहुत बधाई आपको। जी। हाँ।
और उसके बाद हमने एक और साझा संकलन मंजूषा निकाली। मंजूषा कहानियों की, मंजूषा मतलब पिटारा, और पिटारा ये कहानियों का है। इसमें सभी नौ रस की कहानियाँ हैं, जीवन के सब छोटी-छोटी बड़ी घटनाओं को जोड़ती हुई, तो बहुत प्यारी ये कहानियों की संकलन है। और एक और मेरी रचना आने वाली है, जो कि तेलंगाना की जो अ, हिंदी भाषी महिलाएं हैं, जो कि वरिष्ठ लेखिकाएं हैं, उनके साथ मेरी एक आ रही है, जिसमें वही सृजन आ रही है जो मैंने उन दीदी के लिए लिखा था, जो मेरी पहली रचना है, उसको मैंने उस किताब के लिए दिया हुआ है।
जी। जी, जी। अच्छा, अच्छा। आपकी कहानियाँ काफ़ी भावुक होती हैं। मैंने कुछ कहानियाँ आपकी पढ़ी तो अ, मुझे लगा कि उसमें बहुत ही करुणा, दुख भरा हुआ है। क्या कारण है, कहाँ से प्रेरणा लेती हैं आप इन कहानियों की, या क्या आपका तात्पर्य होता है इस तरह की कहानियाँ लिखने का? समाज को क्या आप उपदेश देना चाहती हैं?
जी, सच्चाई ये है कि मुझे हिडन इमोशन समझना बहुत अच्छा लगता है। जो सामने से दिख रही हैं, जो तार्किक हैं, जो वैज्ञानिक हैं, व्यवहारिक हैं, वो तो आमतौर पे लोग समझ लेते हैं, लेकिन कई बार पर्दे के पीछे की बात लोग समझ नहीं पाते। तो मुझे लगता है कि हमें जितना ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज़ आ रही है सोसाइटी में, तो हमें उन सारे इमोशंस को समझने की ज़्यादा ज़रूरत है।
अच्छा।
कि जो, जो चीज़ें दिख नहीं पाती, लोग बोल भी नहीं पाते कई बार संकोचवश, तो ऐसी कोई चीज़ जो किसी के अंदर व्याप्त है उसको निकालना, ताकि वो कम से कम और कॉम्प्लेक्स ना आ जाए और जटिलता में ना फंसे, तो उन चीज़ों को जानना, उन समीकरणों को समझना बहुत ज़रूरी है।
जी, जी। हम्म। अच्छा, तो मतलब आप बात कर रही हैं कि बिटवीन द लाइंस के बीच में जो बात छुपी होती है उसको आप, हाँ, तो उसको आप बाहर निकालना चाहती हैं और व्यक्ति के व्यक्तित्व को और भी निखारना चाहती हैं।
राइट। जी, छुपी हुई बात है, राइट। जी, सही समझा आपने। जी, सही समझा।
जी, तो आपकी जो ये कहानी वाला संकलन है मंजूषा, इसमें किस प्रकार की कहानियाँ, कोई विशेष प्रकार की हैं या मिश्रित हैं?
हम्म। देखिए, एक तो मैं मानती हूँ जो आपने पहले कहा कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो, तो ये सच बात है।
जी।
नारी अगर पूजी जाती है तो श्रद्धा, प्रेम, अपने सौहार्दता के लिए, क्योंकि पुरुष, मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ, बट पुरुष थोड़े प्रैक्टिकल होते हैं, उनको बांधना, उनको उस प्रेम में एक संदेश देते हुए उनको जोड़ना, चाहे वो माँ हो, बहन हो, बीवी हो, बेटी हो, हर रूप में नारी जो है ना वही बांधती है।
जी।
तो ये जो कहानियाँ हैं ये सारी उन्हीं आदर्शों को, उन्हीं भावुकताओं को, उन सबको जोड़ती हुई और सामने रखती हैं। और कुछ मतलब ये भी कह सकते हैं कि प्रेम के विविध रूप हैं उसमें।
अच्छा।
नारी का दूसरा नाम पर्याय तो प्रेम ही है ना, तो हाँ, हाँ, उसी के विविध रूप हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। प्रेम, त्याग। <laughs> जी, जी।
तो बहुत मनोरंजक है वो किताब, आप पढ़ें तो आपको अच्छी लगेगी।
जी। हाँ, नहीं, बिल्कुल ज़रूर मैं पढ़ना चाहूँगी। कुछ कहानियाँ तो मैंने आपकी पढ़ी जो ब्लॉग्स पर थी।
अच्छा,
हाँ, तो अच्छा ये ब्लॉगिंग का आइडिया आपको कब आया और कब आप इससे जुड़ी और कहाँ तक आज आप पहुँच पाई हैं इसमें?
ब्लॉगिंग का आइडिया मेरे कुछ और फ्रेंड्स थे जो मैंने बताया आपको, कुछ कहानियाँ मैं यूँ ही डाल देती थी अपने फेसबुक वॉल पे, तो जो लोग पढ़ रहे थे वो जो प्रभावित हुए, तो मेरी एक और फ्रेंड है जो कि प्रिंसिपल है अभी एक स्कूल में, अ, तो उसने मुझसे ये बात कही थी, प्रीति उपाध्याय करके, उसका नाम लेना चाहूँगी, प्रीति अगर तुम सुन रही हो तो उसने मुझसे कहा कि दीदी you write very well, तुमको लिखना चाहिए, लिखने को ही प्रोफेशन बनाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मैंने अपनी जॉब से रिज़ाइन किया। मैंने यही यही सैनफोर्ड ग्लोबल में मैं पढ़ा रही थी, तो तब तक पढ़ाते पढ़ाते फिर मेरे भी दिमाग में आया कि स्वतंत्र लेखन कुछ अलग बात होती है, अपनी आज़ादी होती है।
हम्म, हम्म। हम्म।
हम सातवीं आठवीं क्लास के बच्चे को कितनी हिंदी पढ़ा लेंगे और वो कितनी पढ़ लेंगे, तो वो भी एक बात है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो पूरा जो अथाह समंदर है भावनाओं का, वो निकालने के लिए एक फ्री मूवमेंट होना चाहिए, एक आज़ादी से अपनी कलम उठानी चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो बस मैंने ब्लॉगिंग के साथ मैंने अपना इस साहित्य के क्षेत्र में कदम रखा था।
अच्छा, अच्छा।
Adab Hyderabad.
आज हम अगर आपकी ब्लॉगिंग पढ़ना चाहें, हालांकि मुझे तो पता है लेकिन हम दर्शकों को बताना चाहेंगे कहाँ वो पढ़ सकते हैं आपकी लेखनी को?
जी, प्रतिलिपि एक बहुत ही प्रसिद्ध ऐप है जिसमें मेरे बहुत सारे मतलब करीब तीन हज़ार फॉलोअर्स हैं उसमें भी, और एक मॉम्स प्रेसो ऐप है। मॉम्स प्रेसो को मैं ऐसे क्रेडिट देना चाहूँगी कि वो लाइक अ मदर हम लोग को जो लिखना सिखाने का, क्योंकि कई बार होता है ना हम किताबें छापते हैं, अखबारों में भी, पत्रिकाओं में भी मेरी कई कहानियाँ आई हैं, आहा ज़िंदगी में भी मेरी एक कहानी सबक को बहुत सराहा गया था, मगर उन सब में हम डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आते हैं।
हम्म।
और जो ब्लॉगिंग है, जैसा कि मैंने मॉम्स प्रेसो के बारे में कहा कि मैं उसमें लिखना जब मैंने शुरू किया तो जो मेरे से जो मेरे पाठक जुड़े उन्होंने बहुत ज़्यादा हौसला दिया। वो आज भी मेरे जो उनके कमेंट्स आते हैं तो मन करता है कि उसे मैं फ्रेम करा के रख लूँ। मतलब वो ऐसी बातें लिखते हैं कि भावनाओं की जो पकड़ आप में है तो वो कहाँ देखने मिलते हैं। अपने मुंह से अपनी तारीफ़ ज़्यादा सही नहीं समझ में आ रही है, बट अगर आ, मतलब उनकी बात करें तो उनको जस्टिफाई मैं करती हूँ कि बहुत सारे फैंस हैं, बहुत पसंद करते हैं और अच्छी जा रही है मेरी ब्लॉगिंग की जो जर्नी है।
अच्छा, तो ब्लॉगिंग की जर्नी आप बता रही हैं कि बहुत अच्छी जा रही है। आप बहुत सारे किरदार निभा रही हैं अपने जीवन में, क्योंकि अ, नारी को वैसे भी कई सारे किरदार निभाने होते हैं, लेकिन आप इतने सारे जगह पर अलग-अलग काम कर रही हैं और साथ ही साथ आप लिख रही हैं, कैसे मैनेज कर पाती हैं?
हम्म। बहुत अच्छी तरह मैनेज हो पाता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि लड़कियां तो मतलब बॉर्न टैलेंटेड होती हैं, तो घर संभालने का अपनी मदर से सीख करके आती हैं, तो तीन चार घंटे मुझे ऑलमोस्ट दिन में फ्री मिल जाते हैं, तो उसमें मैं अपने लेखन को लेकर मैं आगे बढ़ती हूँ।
हुँ, हुँ। अच्छा, आप की लेखनी के क्षेत्र में अगर कुछ अवार्ड वगैरह मिले हों तो वो हमसे साझा करें।
अवार्ड तो फर्स्ट वही मिला था जो हमने बताया ऑनलाइन वुमनिया के लिए, इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में आए, सर्टिफिकेट दिया गया।
हुँ।
और उसके अलावा मुझे टाइम टू टाइम वो मंथली जो भी हम लिखते हैं तो बेस्ट टॉप ब्लॉगर अवार्ड ये सब मिलते रहता है, कैश प्राइजेस भी आते हैं और मेडल्स भी मिलते हैं, तो बहुत सारे ऐसे हैं जो कि आपको दिख जाएंगे, वो हमारे साइट पे हैं।
जी। अच्छा, तो अ, आप लोग ये जैसे अ, जो ब्लॉगिंग अ, लिखते हैं, इनमें आप अ, कुछ ग्रुप साथ मिलकर लिखते हैं या स्वतंत्र आप लोग का लेखन रहता है?
हम्म। सबका स्वतंत्र रहता है। हमारी संपादिका हैं ललिता गोयल जी, तो वो हम लोग को जो उन्हें पसंद आती है उसको फेसबुक पेज पे फीचर की जाती है और उसके बाद वो बहुत सी पाठिकाओं से उसके बाद जुड़ाव हो जाता है। वो उसको पढ़कर उस पर अपनी प्रतिक्रियाएं देते हैं और जब मिलियंस में व्यू जाता है, टू मिलियंस में जाता है, तब वो वाकई हम लोग समझते हैं कि ये ब्लॉग हिट हो गई और उस ब्लॉग पे ही हमें टॉप ब्लॉगर का मिलता है, तो अच्छी खासी अपनी घर बैठे अर्निंग भी हो जाती है, ये भी एक चीज़ है।
अच्छा, हाँ, हाँ। आ, आप अ, से मैंने ये नहीं पूछा कि आप कहाँ से हैं और कैसे आप यहाँ पहुँची और अपने अ, प्रारंभिक जीवन के बारे में कुछ बताइए।
इस सवाल का हमेशा मेरे पास एक ही जवाब होता है कि मैं हिंदुस्तान से हूँ। <laughs> क्योंकि आ, जी <laughs> जी, मैं मेरा जन्म पूर्णिया में हुआ था, पूर्णिया बिहार में, और पालन पोषण तो वही पटना के आसपास।
<laughs> जी, हम सभी हिंदुस्तान से हैं, लेकिन फिर भी आप किस क्षेत्र से अ, अ, ताल्लुक़ रखती हैं? हुँ।
पापा पुलिस अधिकारी थे, तो उनके साथ उनके तबादले के जगह जहाँ जहाँ मैं गई, तो लेकिन उन्होंने एक ही चीज़ देखा था कि वो पुलिस में थे और उनका ट्रांसफ़र बहुत ज़्यादा होते रहता था, तो उसमें उन्होंने बनारस में ही हमें रख के पढ़ाया।
हुँ।
तो एनी बेसेंट कॉलेज का नाम आपने सुना होगा, थियोसॉफिकल सोसाइटी के थ्रू, तो वहीं मेरी स्कूलिंग हुई।
जी, जी। हाँ।
तो क्लास सेवेंथ से मैंने ग्रेजुएशन तक वहाँ किया, उसके बाद बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया, उसके बाद मैंने पीएचडी में रजिस्ट्रेशन कराया था काशी विद्यापीठ से, तो वो भी मेरा ऑलमोस्ट हाफ डन है काम।
हुँ। अच्छा।
<laughs> तो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री पे मैं काम कर रही थी उसमें।
हाँ।
लेकिन वही बात जो आपको कहा कि अब ये ये चीज़ें इतनी ज़्यादा आकर्षक लगने लगी हैं, साहित्य और हिंदी का जो रुझान है, कि अब इस पे ही मैं पूरा फोकस कर रही हूँ।
अच्छा, तो अ, ये बताइए कि ह- आज़ादी का महीना चल रहा है, तो क्या कहना चाहेंगी ऐसे में हमारे 75 साल पूरे होने जा रहे हैं।
हुँ। जी।
जी।
अ, सचमुच आज़ादी तो है, हमारे हर किसी को आज आज़ादी का मतलब भी पता है। इन हम लोग को पता ही नहीं है कि हमारा वो हिंदुस्तान कैसा था जिसने इतना सारा स्ट्रगल देखा था। लेकिन हाँ, आज भी कह सकती हूँ कि आज भी कोई सी संघर्ष की कमी नहीं है। आज एक अलग ढंग के संघर्ष हैं। तो इस पे मैंने कुछ लिखा है, अगर आप इजाज़त दें तो मैं हुँ।
हाँ, अरे बिल्कुल, बिल्कुल हम सुनना चाहेंगे।
अलख देशभक्ति की जाग जाने दो ना, अलख देशभक्ति की जाग जाने दो ना, तिरंगा मिलकर फिर फहराने दो ना। तिरंगा मिलकर फिर फहराने दो ना, तेरे मेरे की अंधकार में, तेरे मेरे की अंधकार में भटके हैं बार-बार, तेरे मेरे की अंधकार में भटके हैं बार-बार, जश्न आज़ादी का, जश्न आज़ादी का मिलकर मनाने दो ना।
क्या बात है! वाह!
बदले नहीं बहुत हैं, बदले नहीं बहुत हैं वक्त और हालात, बदले नहीं बहुत हैं वक्त और हालात, खड़ा किया महामारी ने सबको एक साथ, खड़ा किया महामारी ने सबको एक साथ, अब तलक ना सही, अब तलक ना सही, आपदा में ही सही, अब तलक ना सही, आपदा में ही सही, इस घड़ी तो मुल्क को एक हो जाने दो ना, इस घड़ी तो मुल्क को एक हो जाने दो ना।
क्या बात है! वाह! क्या बात है! बहुत खूब, बहुत खूब। इस घड़ी तुम मुल्क को एक हो जाने दो ना, वाह!
बहुत हुआ अब खेल, बहुत हुआ अब खेल, मैला है राजनीतिक मेल, बहुत हुआ अब खेल, मैला है राजनीतिक मेल, निहित स्वार्थ में फूट कराते, तिजोरी अपनी भरते जाते, निहित स्वार्थ में फूट कराते, तिजोरी अपनी भरते जाते, चलो अब नींद से जागें, चलो अब नींद से जागें, ना किसी के पीछे भागें, चलो अब नींद से जागें, ना किसी के पीछे भागें, मिलाएँ कदम से कदम और दिल भी मिल जाने दो ना, दिल भी मिल जाने दो ना।
हुँ। वाह! अब नींद से जागे। हुँ। क्या बात है! क्या बात है! दिल भी मिल जाने दो ना, वाह, वाह, वाह!
जी।
बहुत खूब, बहुत सुंदर रचना आपने लिखी है और इसी प्रकार के विचार अगर हम सबके हों, सारे देशवासियों के हों, तो वो दिन दूर नहीं कि सा- विश्व में भारत एक बार फिर सोने की चिड़िया बन जाएगा।
धन्य धन्यवाद। जी। हुँ। जी, सही।
जी, तो अ, साहित्य के क्षेत्र में रुचि रखने वाले छात्र-छात्राओं को या जो लिखते हैं, उनको आप कुछ कहना चाहेंगे, कुछ संदेश देना चाहेंगे?
हुँ। जी, ज़रूर। मैं अ, एक चीज़ जो कहते हैं ना कि अ, मन की हो तो अच्छा है, मन की ना हो तो और अच्छा है।
हुँ।
तो कभी-कभी क्या होता है कि हम कोई क्षेत्र में कभी लगता है कि हम असफल हो रहे हैं। अ, साइंस का इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो रहे हैं, मेडिकल के स्टूडेंट हो रहे हैं और वहाँ सफलता के लिए एकदम जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं। बट उनमें अगर सफल हो गए तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छा है, इसका मतलब वही आपका राइट चॉइस था। अगर किसी वजह से आप नहीं हैं तो इसका मतलब ज़रूर है ईश्वर अ, कोई ना कोई टैलेंट सब में दे के भेजता है।
जी।
तो बस मेरी तरह कलम उठाएँ और अपने मन की लिखें। मन की लिखेंगे तो बिल्कुल मन से लिखेंगे और मन से लिखेंगे तो मन तक पहुंचेगी, यही कहना है मुझे।
क्या बात है! मन से मन तक।
जी।
<chuckles> बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। अ, महिलाओं को चूँकि आप एक महिला लेखिका हैं, तो जो हमारी महिला अ, लेखिका आजकल जो जैसे आपने बताया कि मैं घर पर रहती हूँ और फुल टाइम आजकल मैं लिख रही हूँ।
हम्म।
तो जो महिलाएँ घर पर हैं, जो कहती हैं अक्सर कि मैं लिखना तो चाहती हूँ लेकिन समय नहीं है। अ, उनके लिए कुछ एक ऐसा उपाय बताइए कि वो भी लिखना आरंभ करें और अपनी मन की बात मन तक पहुँचाएँ।
बिल्कुल सही, बहुत सुंदर बात है ये। एक्चुअली मैं भी यही संदेश देना चाहती थी कि जो भी महिलाएं हैं, देखिए मन तो ऐसा चीज़ है कि मन में अच्छी चीज़ें, बुरी चीज़ें, साधारण चीज़ें सभी भरी पड़ी हैं। हर मन कुछ अलग ढंग का कोई कोई चीज़ आपको टच करती है, टच करती है। आप रिश्तेदारों में बांट नहीं सकते, कई बार दोस्तों में भी नहीं बांट सकते। तो आप, और पहले का ज़माना अलग था कि कागज़ कलम में लिखो, फिर प्रिंट कराओ, फिर वो कहाँ तक पहुँचेगी उसको आप नहीं जानते थे। बहुत सारी भागदौड़। घर बैठे अपना एक प्यारा सा कोना पकड़िए, अपना स्मार्टफोन लीजिए और एक ऐप डाउनलोड कीजिए। आइदर प्रतिलिपि आइए, नहीं तो मॉम्स प्रेसो पे आइए, नहीं तो और भी हैं, स्टोरी मिरर वगैरह भी हैं। तो उसमें अपना लॉगिन बनाइए और अपने मन की लिखते जाइए। और महिलाओं के लिए तो Momspresso the best platform है।
अच्छा, जी।
इसमें माँ का है, इसका मतलब ही है माँ की प्रेस।
माँ की प्रेस, जी, जी।
हाँ, तो माँ की प्रेस है, उसमें कविताएं चाहें कविताएं लिखिए, कहानियाँ लिखिए, वीडियोस बनाइए, कैसे भी करके। कुंठा से बेटर है खुलना, ये मेरा मानना है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जो बात हम अन अंदर दबाए रखते हैं अगर वो बाहर आ जाता है तो मन भी हल्का हो जाता है और हम अपनी बात भी कह पाते हैं।
अंदर दबाए हैं जी। और जब बाहर बाहर निकलने के बाद जब वो कहानियाँ कहानियों का रूप में जब जन्म लेता है तो मुझे लगता है आज महिलाओं में बहुत आत्मविश्वास की वृद्धि हुई है।
हुँ।
क्योंकि मुझे खुद याद है जब महिला प्रधान कोई कहानी लिखती हूँ, पुरुष पुरुष प्रधान लिखती हूँ तब तो वो सो सो ही चलता है।
हाँ, हाँ।
महिला प्रधान कहानी तो 2.2 मिलियंस तक टच हो जाती है।
हाँ।
और जो लेडीज़ हैं, जो घर की बैठी हुई हैं, जो कहीं ना कहीं दुखी हैं या सुखी हैं, जो भी हैं, जब उनको अपने से मिलती हुई कहानी नज़र आती है तो आधे आधे पन्ने के कमेंट कर डालती हैं, तो बहुत मज़ा आ जाता है उसको पढ़ के।
हाँ, जी, जी।
लगता है चलो कोई और भी है जो इन्हीं चीज़ों से, इस दौर से गुजर रहा है, तो उन्हें लिखना चाहिए।
गुज़र रहा है। हुँ, हुँ। तो उन्हें लिखना चाहिए और जी, पढ़ना भी चाहिए साथ ही साथ और उसके उससे आपको प्रेरणा मिलेगी आगे और लिखने की।
लिखना पढ़ना सबसे ज़रूरी है। जी। जी बिल्कुल।
अ, जी, तो ह आज इस दिवस पर आप एक जनरल संदेश जो सभी के लिए हो।
एक मैंने नॉर्मल एक आम तौर पे जो भी महिला के दिल में आती है, एक महिला होने के नाते मैंने सोचा ये संदेश भी दे ही दूँ। तो अपना दिल तो टटोलो, ये मेरी एक कविता है, ये जीती थी अभी हाल फिलहाल, तो इसको मैं बोलना चाहूँगी।
जी, जी।
वही होगा जो तुम कहो, वही होगा जो तुम कहो जब कहते हो, वही होगा जो तुम कहो जब कहते हो, समझौते करते हो मन को रखते हो, समझौते करते हो मन को रखते हो, पौरुष जागते ही बात बदलते हो, पौरुष जागते ही बात बदलते हो, तुम भी ना भोले मन को छलते हो, तुम भी ना भोले मन को छलते हो।
क्या बात है। <chuckles> भोले मन को छलते।
तुम्हारे शब्दों को जीते हैं, तुम्हारे शब्दों को जीते हैं, यकीन कर लेते हैं, तुम्हारे शब्दों को जीते हैं, यकीन कर लेते हैं, जरा सी सम्मान की खातिर आग पर चलते हैं। तुम्हारे शब्दों को जीते हैं, यकीन कर लेते हैं, जरा सी सम्मान की खातिर आग पर चलते हैं, दोहराते तुम वही, न बदलती हरकतें कोई, दोहराते तुम वही, न बदलती हरकतें कोई, मन पूछता बार बार है क्यों संग बसर करते हैं।
क्या बात। <chuckles> तुम वही। क्या बात है! क्या बात है! बहुत गहराई वाली बात आपने <laughs> कह जी, जी।
जी, आखिरी <laughs> आखिरी पंक्तियां हैं। तोल मोल की पक्की, तोल मोल की पक्की होती हैं प्रेम में कच्ची, तोल मोल की पक्की हम होती हैं प्रेम में कच्ची, बारहा यकीन कर लेती हैं होती दिल की बच्ची।
हुँ, हुँ। सही बात।
बातों में उलझा कर, बातों में उलझा कर ठग लेते हो बहलाकर, बातों में उलझा कर ठग लेते हो बहलाकर, अपना दिल भी टटोलो कभी,
वाह! ठग लेते हो। <chuckles> क्या बात है!
अपना दिल भी टटोलो कभी, पाओगे हमको सच्ची।
वाह, वाह, वाह! बहुत खूब, बहुत खूब।
तो ये <laughs> महिला की आवाज़ है आप सब तक, हर महिला के दिल की बात मैंने कुछ चंद पंक्तियों में लिख डाली है।
जी, जी, जी। जी। आप बहुत अच्छा लिख रही हैं आप और कविताएँ भी बहुत अच्छी हैं, आपकी कहानियाँ मैंने पढ़ी वो भी काफ़ी अच्छी हैं।
जी।
आने वाली कुछ आपकी जो अ, संकलन हो या किताबें हों तो उसके बारे में कुछ बताइए?
जी, आने वाली संकलन अभी मुझे उसका शीर्षक पता नहीं है क्योंकि ये तेलंगाना राज्य से ये हिंदी दिवस पे रिलीज़ होने वाला है, जो कि तेलंगाना राज्य की जितनी वरिष्ठ हिंदी लेखिकाएँ हैं, ये भी महिला प्रधान ही होगा क्योंकि स्त्री विशेष कहानियाँ हमसे ली गई हैं।
हुँ। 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 हुँ।
तो ये संकलन बहुत जल्द ही आपके सामने आने वाला है।
अच्छा।
उसमें सभी चुनिंदा कहानियाँ हैं सब।
जी, जी। तो हिंदी दिवस तक वो आ जाएगा।
हिंदी दिवस तक इंतज़ार है।
बिल्कुल, तो हम भी उसका इंतज़ार कर रहे हैं कि वो जल्दी से आए और हम तक पहुँचे और हम उसे ज़रूर पढ़ें।
जी।
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और बिल्कुल ऐसा नहीं लगा कि आप कुछ अ, मतलब अ, इस तरह की बातें हो रही हैं जो हमारे जीवन से अलग हों। बिल्कुल जो जीवन में घटित हो रहा है और आ- आम ज़िंदगी में हम देखते हैं, वो सब बातें आपसे करके बहुत अच्छा लगा।
जी।
आपने अपना समय निकाला, हमारे साथ स्टूडियो में आई, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
जी, हमें बहुत अच्छा लगा।
नमस्कार।
बहुत धन्यवाद।
आप देख रहे थे Adab Hyderabad. जी हाँ, हम यहाँ अक्सर ऐसे लोगों को बुलाते हैं जो अपने जीवन से कुछ ऐसे पन्ने हमारे लिए निकाल कर लाते हैं जिनसे हम बहुत कुछ सीख पाते हैं। जैसा कि मैं अक्सर कहती हूँ, कुछ लोग इतिहास पढ़ते हैं, कुछ लोग इतिहास लिखते हैं, लेकिन कुछ लोग इतिहास बनाते हैं। तो आर्या झा जी इन्हीं में से थी। इन्होंने अपने जीवन को एक उदाहरण के तौर पर हम सभी के सामने प्रस्तुत किया। किस तरह से आप घर में बैठकर जो महिलाएं हैं वो अपने दिल की बात समाज तक या दूर अ, अपने श्रोताओं तक पहुंचा सकती हैं और अपना मन हल्का कर सकती हैं, साथ ही साथ अपनी जैसी संगनी का दिल भी हल्का कर सकती हैं।
तो इनसे हम ये सीखते हैं कि हमें जीवन में जितने भी हमारे दुख हों, सुख हों, सभी क्षणों को शब्दों में पिरोना है और शब्दों में पिरोना बहुत ही आवश्यक है। चलिए इन्हीं संदेशों के साथ मैं लेती हूँ आपसे विदा। फिर होगी मुलाकात अगले हफ्ते, तब तक के लिए अलविदा हैदराबाद।
Adab Hyderabad.